दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से लॉन्ग टर्म शेयर्स LTS में स्वागत है। देखिए, गवर्नमेंट की कंपनियों में आप नहीं जाना चाहते dividend को लेके, तो दूसरा एक विकल्प है कि आप जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़ की जो कंपनियां हैं उनका चुनाव कर सकते हैं। और निसंदेह पास्ट की जो कंपनियां रही हैं जैसे कि इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो, एचसीएल या जो भी और बहुत सारी हैं, अगर किसी ने 10-15 साल पहले उनमें थोड़ी सी भी क्वांटिटी इकट्ठी की है तो बोनस के माध्यम से या फेस वैल्यू के स्प्लिट के द्वारा आपके पास कई सारे शेयर्स हो जाते हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो कारण है कि धीरे-धीरे उन कंपनियों में जो कमाई बढ़ती गई है, उस कमाई के माध्यम से समय-समय पे आपको जो है अच्छा dividend दिया और कंपनी की वैल्यू भी बढ़ रही है और इसीलिए अनेक प्रकार के आपके लिए जो है ऑफर्स लेके आती है, चाहे बाई बैक हो, चाहे बोनस हो, आदि आदि। तो आज के समय में अगर हम देखें किस कंपनी का चुनाव करें, उस पर हम चर्चा करेंगे। देखिए, अलग-अलग निवेशक अलग-अलग तरह के कंपनियों का चुनाव कर सकते हैं। यहाँ पे हम कुछ एग्जाम्पल रख लें। एक कंपनी को हम चुनेंगे कि एक रिटेल निवेशक को किस तरीके की कंपनी का चुनाव करना चाहिए, उदाहरण के लिए, समझाने के लिए, ठीक है। पहले एक झलक हम पास्ट का देख लें ताकि हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बरकरार रहे। जैसे कि अगर हम एच सी एल टेक का देखते हैं, हम सिर्फ एग्जाम्पल के लिए देख रहे हैं, हम कंपनियां भविष्य के लिए अलग चुनेंगे। तो एच सी एल टेक इतनी बड़ी जायंट बन चुकी है, बहुत बड़ी हो चुकी है, बड़ी मार्केट कैप की कंपनी है। आज उसका सी एम पी जो है 1148 का है। इसने देखिए करीब बोनस जो दिया 2006 को वन इस टू वन का, यानी कि जो भी क्वांटिटी थी आपकी डबल हो गई। 2015 और 2019 में तीन दफ़ा इसने जो है बोनस दिया इस पीरियड में। यहाँ पे हम चार्ट देखते हैं, ये एडजस्टेड प्राइस है, यानी कि जो बोनस के माध्यम से इसका विभाजन हो चुका है, प्राइस भी उसी हिसाब से एडजस्ट हो चुका है। अगर किसी ने 2004 में, मान लीजिए आज से ठीक 19 साल पहले, 2004 से 6 के बीच में किसी ने 2000 क्वांटिटी एसआईपी मोड पे या फिर धीरे-धीरे अपनी मेहनत से परिश्रम करके उसने 2000 क्वांटिटी यहाँ पे बना ली, ठीक है, यहाँ पे हम लिख देते हैं। और इस प्रकार से हम वैल्यू नहीं देखेंगे, उससे पहले हम देख लेते हैं dividend को। तो 2000 क्वांटिटी यहाँ पे हो गई डबल, यानी 4000 क्वांटिटीज़ हो गई, यहाँ पे बोनस दे दिया। यहाँ पे 8000 क्वांटिटी हो गई, फिर यहाँ पे बोनस दे दिया 2015 में, फिर 2019 में बोनस दिया तो यहाँ पे 16000 क्वांटिटीज़ हो गई। तो 16000 जब क्वांटिटी हो गई तो देखिए प्रत्येक वर्ष ये dividend भी आपको पे करती जा रही है, लेकिन हम सिर्फ लास्ट वित्त वर्ष का देखेंगे किसने कितना dividend पे किया। For the year ending March 2023, HCL Technology has declared an equity dividend of 3300%, जो अमाउंट है which is, uh, 66 रुपये पर शेयर टोटल निकल के आ रहा है at the current share price of 1148, यानी dividend जो यील्ड निकल के आ रहा है वो 5.75% वर्तमान stock price के हिसाब से इस वर्ष का। तो छाछठ रुपए को हम जो है इससे गुणा करेंगे 16,000 से, तो 16,000 इंटू सिक्सटी सिक्स, तो जो अमाउंट निकल के आ रही है वो है दस लाख छप्पन हजार। ठीक है, तो ये हो जाता है dividend. ठीक है, तो एक साल में इसने dividend दिया। अब यदि इस dividend को हम 12 से 12 से डिवाइड कर दें, अगर इस दस लाख छप्पन हजार को हम 12 से डिवाइड कर दें, ठीक है, तो करीब eighty eight thousand rupees per month निकल के आ रहा है। यानी कि ये अट्ठासी हज़ार रुपये आपको महीने की कमाई निकल के आ रही है। आप खर्च करें जो भी जैसा जो मर्जी। और जो वर्तमान वैल्यू है यानी कि सोलह हज़ार इंटू इलेवन फोर्टी एट, ये आपका सी एम पी है और ये आपकी क्वांटिटीज़ हैं। ठीक है, तो ये निकल के आ रही है अमाउंट एक करोड़ तिरासी लाख अड़सठ हज़ार। यानी कि आज इस समय जिसने भी 2000 शेयर्स 2004 और 2006 के बीच में कठिन परिश्रम से ख़रीद लिए, आज वो करोड़पति भी है और महीने का करीब करीब अट्ठासी हज़ार पर मंथ निकल के आ भी रहा है। यानी कि साल का dividend dividend ही करीब दस लाख छप्पन हज़ार उसको यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। तो ये समझाने का तरीका था। बहुत सारे लोग कहेंगे कि आप पास्ट की बातें क्यों करते हैं। जब हम पास्ट में नहीं देखेंगे कि किस प्रकार की कंपनियां परफॉर्म की हैं तो फ्यूचर हम अपना कैसे बना लेंगे। अगर कोई इंजीनियर भारतवर्ष में जो सौ सौ साल पुराने ब्रिज हैं, हावड़ा ब्रिज बना हुआ है, अगर उसका स्ट्रक्चर नहीं देखेगा, वो नहीं देखेगा किस प्रकार की इसमें जो है कारीगरी की गई है, तो आगे बनाने में उसको ब्रिज में कठिनाई आएगी। इसलिए वो टेक्नोलॉजी देखेगा, वो किस तरीके से देखेगा कि उस ज़माने में कैसे लोग बनाते थे, आज जो है और भी अच्छी टेक्नोलॉजी है, तो किस प्रकार के हम ब्रिज बनाएं ताकि ध्वस्त ना हो। तो इस तरीके से एच सी एल ही नहीं, इन्फोसिस, टी सी एस, विप्रो, इन सारी कंपनियों ने लोगों को मालामाल किया है और उसका कारण रहा है तो आईटी सर्विसेज की जो कंपनियां होती हैं, एक तो इनमें कोई बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल की ज़रूरत नहीं होती, बहुत ज़मीनें ख़रीदनी हैं, बहुत ट्रक्स ख़रीदने हैं, बहुत मतलब होता ना कि बहुत ऐसी एसेट्स नहीं इनको परचेस करनी है। सर्विसेज देते हैं, अच्छा कैश आता है और उस कैश को अपने एम्प्लॉय को सैलरी देते हैं, प्लस जो shareholders हैं उनको जो है नकदी dividend के रूप में देते हैं। तो अगर इस सेक्टर को फ्यूचर में वैल्यू नहीं भी मिली, लेकिन कंपनियां अगर अनवरत कमा रही हैं तो डेफिनेटली dividend के माध्यम से ही आपके पास बहुत पैसा आने वाला है अगर ये कंपनियां कमाएंगी। तो आप भली भांति समझ गए कि क्या होती है dividend की ताकत प्लस ऐसी कंपनी का चुनाव और एक लंबे समय में होल्ड करने की ताकत आपको बखूबी मालूम पड़ गई।
पास्ट में भी हमने आईटीसी, इन्फोसिस, टीसीएस के बारे में जिक्र किया हुआ है, अनेक प्रकार के वीडियोस बनाए हुए हैं। अब फ्यूचर के लिए अगर हम कंपनी देखना चाहें तो हम किस प्रकार के निवेशक हैं? क्या इस मंदी में एक डेढ़ साल दो साल की मंदी में हम कितनी क्वांटिटीज़ इकट्ठी कर सकते हैं ताकि भविष्य में अगर वो कंपनी कमा रही है तो इसी प्रकार से हमें dividend भी दे सके और बोनस भी दे सके, ताकि हमारी क्वांटिटीज़ बढ़ें और कमाई यदि होती रहे तो फ्यूचर में बहुत बड़ी वैल्यू भी बन जाएगी कंपनी की। क्योंकि कंपनी अगर आज देखिए टाटा एलेक्सी आप देखते हैं तो सैंतालीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, एक लार्ज कैप की है। एल एन टी भी बड़ी मार्केट कैप की कंपनी है, परसिस्टेंट हो गई, एम्फेसिस हो गई, ओरेकल, के पी I T take हो गई। के पी I T देखिए अभी भीषण तेज़ी से भागी है। और इस तरीके से लेटेंट व्यू देखा जाए तो सबसे छोटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। अभी ये dividend इसलिए नहीं दे रही क्योंकि अभी छोटी कंपनी अपनों को अपना एक्सपेंशन कर रही है। बट और भी देखें तो देखिए टाटा एलेक्सी हो चाहे एल एन टी हो, अपने क्षमता के मुताबिक ये dividend वगैरह दे रही हैं। इसी प्रकार से कोफोर्ज अगर आप देखेंगे तो ये भी अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप है और 1.39% dividend यील्ड निकल के आ रहा है। अभी जब इतना दे रही है तो भविष्य में इसी तरीके से अगर दिन दूनी रात चौगुनी कमाती गई तो आपको अच्छा दे सकती है। इसी कड़ी में अगर देखते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड्स भी आ जाता है। हैप्पीएस्ट माइंड्स भी एक बढ़िया बेहतरीन कंपनी है, बढ़िया मैनेजमेंट है, वो भी dividend पे करती है, कम ही सही, परंतु 908 का प्राइस और 13,300 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप, ये भी छोटी कंपनी है मिड कैप की। तो इस तरीके से आपके ऊपर निर्भर है किस तरह की कंपनियों का चुनाव करते हैं। तो आइए एक कंपनी के बारे में जान लेते हैं, हैप्पीएस्ट माइंड्स के बारे में। हैप्पीएस्ट माइंड्स अगर देखें जो इनका बिजनेस है, internet of things, develops of RPA, software defined networking, big data and advance analytics, blockchain, cloud, BPM integration, security. जो इंडस्ट्रीज हो गई हाईटेक, एजुटेक, बीएफएसआई यानी कि बैंक, फाइनेंस, इंश्योरेंस कंपनियां, सर्विस इंडस्ट्री, ये सारी आ जाती हैं। मैन्युफैक्चरिंग या industrial, retail, consumer packaged goods, travel, media, entertainment और हेल्थ टेक। तो सारी इंडस्ट्री ऑलमोस्ट कवर कर लिया है इन्होंने, जिन पे टेक्नोलॉजी देते हैं, सर्विसेज देते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि आप बैंकिंग से जुड़े हैं, आज से 15 साल पहले की बैंकिंग कैसे हुआ करती थी, आपको जो है पासबुक लेके आना जाना पड़ता था, उसमें ठप्पा लगाना पड़ता था, रसीद कटवानी पड़ती थी पैसा जमा करने के, पैसा निकासी के। तो इन कंपनियों ने ऐसी सर्विसेज दी कि आप मोबाइल ऐप से सब कुछ कर सकते हैं, बैंक स्टेटमेंट से लेके ट्रांजैक्शन से लेके सारा कुछ। तो इस तरीके से कंपनियां फलती फूलती रहेंगी और जो इंडस्ट्रीज़ हैं इनको पैसा देते रहेंगे। तो अगर देखिए इस कंपनी की कुछ बेहतरीन चीज़ें जैसे कि 91 परसेंट रिपीट बिजनेस, यानी कि जहां ऑलरेडी ये सर्विसेज दे रहे हैं वो बिजनेस फिर से आता है। इट मीन्स रिपीट बिजनेस में कि कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड है वो कस्टमर्स। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखते हैं 28 परसेंट का है, जो कि शानदार है, और आर ओ सी 33 परसेंट का है। तो ये कुछ मूलभूत चीज़ें हैं। अशोक सूता साहब कई बड़ी कंपनियों में अपना, अपनी सर्विसेज दे चुके हैं, तो बहुत वास्ट अनुभव है, चाहे विप्रो रही हो चाहे और भी कंपनीज रही हो। इस तरीके से आप देखेंगे कि जो सेल्स ग्रोथ है 10 वर्षों की 35 परसेंट, जो कि ज़बरदस्त है। प्रॉफिट ग्रोथ 21 परसेंट दस वर्षों की ज़बरदस्त है। न्यूली लिस्टेड कंपनी है, इसलिए आपको यहाँ पे रिटर्न नहीं दिखाई दे रहे हैं। और रिटर्न ऑन इक्विटी आप देख ही चुके हैं, जो एक लॉन्ग टर्म की है वो 22 परसेंट है। तो जहाँ कंपनी कभी मात्र 2012 में 8 करोड़ का बिजनेस करती थी, वहीं 2023 में 1333 करोड़ का। जहाँ कंपनी प्रॉफिटेबल हुई करीब 2016 में मात्र 5 करोड़ का, आ, फिर वहीं पे आप देखेंगे 2023 के वित्त वर्ष में 216 करोड़ का। तो इसी तरीके से एक लॉन्ग टाइम में धीरे-धीरे कमाती रहेगी कंपनी, तो पे आउट भी dividend आपको अच्छा देना शुरू कर देगी। फिर इसके बाद अगर बहुत बड़ा stock price हो गया, मैनेजमेंट को लगता है कि और लोग ज़्यादा पार्टिसिपेट कर सकें और ट्रेडिंग हो सके, तो फिर उसको जो है विभाजित किया जाता है बोनस के माध्यम से। अगर फेस वैल्यू है तो उसको स्प्लिट किया जाता है। ये मैनेजमेंट का डिसीजन होता है। नौ सौ आठ रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। न्यूली लिस्टेड कंपनी है, 2020 की दो की फेस वैल्यू है, 13,000 करोड़ की market cap, price to earning ratio 56 का, प्राइस टू बुक वैल्यू 15.88 का। और हाई लो देखते हैं 52 वीक तो सात सौ तिरसठ से 1136 का यहाँ पे हाई, लेकिन लाइफ टाइम हाई करीब 1500 से ज़्यादा का है। तो काफ़ी अपने हाई से करेक्ट हो चुका है, लेकिन काफ़ी भयानक लो भी बना चुका है। तो यही एक अपॉर्चुनिटी होती है कि कोई एक कंपनी को आप टारगेट करते हुए उसमें कुंडली मार के बैठ जाइए, दुनिया की किन्हीं बातों को ध्यान मत दीजिए, सिर्फ एक ही stock नहीं, अगर आप dividend को फोकस करते हुए जो भी आप निवेश करना चाहते हैं उसमें कुछ एक दो तीन कंपनियां रखें, बाकी अपना एक Multibagger पोर्टफोलियो अलग से बना के रखें, जो कि मैं प्रत्येक वीडियो में पहले से कहता आया हूं। तो दोस्तों इस तरीके से ये तो सिर्फ एक एजुकेशन पर्पस से हमने यहाँ पे डिस्कस किया हैप्पीएस्ट माइंड्स का। कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप ज़रूर अपना स्वयं का स्वाध्याय करें या फिर अपने गुरुजनों, अध्यापक, टीचर से आप मार्गदर्शन लें। कोई विचार या सुझाव हो, कुछ कैलकुलेशन में किसी प्रकार की कोई त्रुटि हो तो उसे आप इग्नोर करें। Thank you for watching this video friends.